नमस्कार, मैं Dr. Surabhi Madan CIMS Hospital में इन्फेक्शियस डिजीजेज कंसल्टेंट हूँ। इन्फेक्शंस यानी कि चेपी रोग हमारे शरीर में विभिन्न प्रकार के जंतुओं जैसे कि बैक्टीरिया, वायरसेस, फंगस और पैरासाइट्स के संक्रमण से उत्पन्न होते हैं। इन्फेक्शंस हमारे शरीर के किसी भी अंग को प्रभावित कर सकते हैं। फेफड़ों में न्यूमोनिया, किडनी और मूत्राशय में इन्फेक्शन के कारण पेशाब की जलन, हृदय के वाल्व में इन्फेक्शन यानी कि इन्फेक्टिव एंडोकार्डाइटिस, दिमाग में इन्फेक्शन यानी कि मेनिंजाइटिस हमारे शरीर के विभिन्न अंगों की कुछ गंभीर इन्फेक्शंस के उदाहरण हैं। साधारण इन्फेक्शंस जैसे कि मलेरिया, टाइफॉइड और वायरल फीवर भी संजीदा हो सकते हैं यदि सही समय पर सही इलाज ना मिले तो। यदि सही समय पर सटीक निदान हो जाए और उचित इलाज शुरू कर दिया जाए तो ज़्यादातर इन्फेक्शंस 100% ट्रीटेबल यानी कि पूर्ण रूप से ठीक हो सकते हैं। और यही इन्फेक्शियस डिजीजेज नाम की सुपर स्पेशलिटी की सुंदरता और खासियत है। सीरियस इन्फेक्शंस के इलाज में, स्पेशली एचआईवी और टीबी जैसी गंभीर बीमारियों के इलाज में एक इन्फेक्शियस डिजीजेज कंसल्टेंट की भूमिका अत्यधिक महत्वपूर्ण और अचूक है। मेडिकल साइंस की प्रगति के साथ-साथ संक्रामक जंतुओं यानी कि इन्फेक्शियस ऑर्गेनिजम्स में भी कुछ ऐसे बदलाव हुए हैं जिनके कारण आज से कुछ साल पहले तक काम आने वाली एंटीबायोटिक्स और अन्य दवाएं आज फेल हो चुकी हैं। लाइफ एक्सपेक्टेंसी यानी कि आयु संभाविता बढ़ने के साथ-साथ हमारे बीच वृद्धों, कैंसर ग्रसित लोगों और ऐसे लोग जिनकी रोग प्रतिकारक शक्ति कम होती है, उनकी संख्या बढ़ती जा रही है। ऐसे दर्दियों में इन्फेक्शंस गंभीर और चिंताजनक रूप धारण कर सकती हैं। ऐसे आवरण में हमें खुद को इन जंतुओं के शिकार होने से बचाना होगा। इसके लिए सबसे ज्यादा जरूरी है कि हम सेल्फ ट्रीटमेंट यानी खुद का इलाज स्वयं करना बंद करें। साधारण बुखार आने पर एंटीबायोटिक शुरू कर देना, दस्त लगने पर मेडिकल स्टोर से जाकर भाई से दवाई ले आना, इन सब पर रोक लगानी होगी, क्योंकि बिना सही जांच, निदान और इलाज के ये सब एंटीबायोटिक्स हमें भारी नुकसान पहुंचा सकती हैं। मित्रों, सही समय पर सही जांच और सही सलाहकार मतलब सटीक निदान और सटीक इलाज, और ये सब एक ही छत के नीचे अवेलेबल है CIMS HOSPITAL में।